Hello everyone, welcome to study with us. और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे प्रधानमंत्री और जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं Prime Minister. सो ये वीडियो जो है काफ़ी important है अगर आप लोग स्टूडेंट हैं D U, S O L, regular college या फिर IGNOU जैसी यूनिवर्सिटी के लिए, और साथ ही साथ ये वीडियो उन लोगों के लिए भी काफ़ी important है जो तैयारी कर रहे हैं UPSC, UPPCS, BPSC और अदर स्टेट्स एग्जाम्स के लिए। साथ ही साथ रेलवे और SSC के एग्ज़ाम्स के लिए भी जो है ये वीडियो काफ़ी important है, तो वीडियो को एंड तक देखें। पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियोस भी आप देख सकते हैं। सो चलिए शुरू करते हैं। तो जिस तरीके से जो राष्ट्रपति है वो देश का प्रमुख होता है, ठीक उसी प्रकार से जो प्रधानमंत्री है हमारे भारत में वो हमारी सरकार का प्रमुख होता है। ठीक है, सरकार का प्रमुख होता है। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कैसे की जाती है, कौन करता है, प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है, प्रधानमंत्री की शक्तियां क्या-क्या होती हैं। तो एंड तक जरूर देखें इस वीडियो को। तो संसदीय व्यवस्था के तहत अगर हम बात करें तो जो राष्ट्रपति होता है, हालांकि ये देश का प्रमुख होता है, लेकिन ये नाम मात्र का कार्यकारी प्रमुख होता है। नाम मात्र का कार्यकारी प्रमुख होता है का मतलब ये है कि इसके पास नाम मात्र की शक्ति होती है। जबकि अगर हम बात करें प्रधानमंत्री की, तो वास्तविक जो शक्तियां हैं वो प्रधानमंत्री के पास हैं। ठीक है, कार्यकारी शक्तियां जो हैं प्रधानमंत्री के पास ही होती हैं। अब प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति है वो कैसे की जाती है, मैं बता दूं इसके बारे में हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 74 यानी 74 में स्पष्ट बताया गया है कि हमारे भारत का जो प्रधानमंत्री होगा उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी। ठीक है, बस इतना बताया गया है। और किस तरीके से की जाएगी आप इसे ध्यान से समझिए। अब देखें, प्रत्येक 5 वर्ष पर जो है वो लोकसभा के चुनाव होते हैं। ठीक है, तो हर एक पार्टी अपना उम्मीदवार जो है हर क्षेत्रों से खड़ा करती है और 552 सीटें जो हैं लोकसभा में होती हैं और 552 सीटों के लिए चुनाव होते हैं। अब मान लो चुनाव हो गया और हर एक पार्टी को जो है वोट मिले हैं, तो बीजेपी, अब मान लेता हूं मैं यहां पर बीजेपी को मिल गए हैं 300 सीटें, कांग्रेस को मिल गई हैं इसमें 100 सीटें और समाजवादी पार्टी को कुछ सीटें मिल गई हैं, ऐसे करके, ठीक है ना, आप देख सकते हैं बीएसपी को मिल गई कुछ सीटें। तो कुल टोटल 552 सीटें होती हैं। तो इस तरीके से सारी सीटें ले ली जाती हैं पार्टियों के द्वारा। तो प्रधानमंत्री क्या करता, सॉरी राष्ट्रपति क्या करता है, जिस दल को संसद में या कहें कि संसद की लोकसभा में सबसे अधिक बहुमत प्राप्त होता है, उस दल में से राष्ट्रपति किसी एक व्यक्ति को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं संसद में जिस दल को या जिस पार्टी को सबसे अधिक सीटें मिली होती हैं उनमें से राष्ट्रपति किसी एक को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। और राष्ट्रपति चाहे तो वो अपने, अगर विश्वास मत प्राप्त नहीं होता या 300 जो बीजेपी के सदस्य हैं इनमें से किसी में भी जो है एकमत नहीं है राष्ट्रपति के लिए, तो राष्ट्रपति चाहे तो अपने स्वयं विवेक से भी किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री बना सकता है। ठीक है, और मैं बता दूं पहली बार 1979, याद रखें डेट 1979 में पहली बार जो है राष्ट्रपति ने इस पावर का, यानी कहे कि इस शक्ति का प्रयोग किया था। में जो राष्ट्रपति थे नीलम संजीवा रेड्डी ने मोरारजी देसाई वाली जनता पार्टी के सरकार के पतन के बाद जो है चरण सिंह को प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। ऐसे कई और भी जो है आ, समय आया जब राष्ट्रपति ने अपने स्वयं विवेक का प्रयोग करके जो है प्रधानमंत्री को नियुक्त किया था। सो ये जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी था, इसलिए मैंने आपको ये चीज़ बता दी। चलिए आगे चलते हैं। अब अब बात करते हैं प्रधानमंत्री के कार्य एवं शक्तियों की व इसके शपथ की और अन्य शक्तियों की। तो अगर हम बात करें, एक चीज़ और मैं बता दूं कि कई ऐसे प्रधानमंत्री भी रहे हैं भारत में जो कि लोकसभा से नहीं चुने गए। ठीक है, आपके दिमाग में ये नहीं होना चाहिए कि जो प्रधानमंत्री होता है वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा से चुना जाता है। हालांकि भारतीय संविधान में ये भी कहा गया है कि राज्यसभा से भी प्रधानमंत्री का चुनाव किया जा सकता है और राज्यसभा से कई ऐसे प्रधानमंत्री हमारे भारत में रहे भी हैं जो राज्यसभा से चुने गए थे, तो उनकी लिस्ट आपको याद रखनी है। ठीक है, तो कौन-कौन से ऐसे प्रधानमंत्री हैं, तो नाम आप याद रखें, जैसे कि इंदिरा गांधी, सदानंद देवगौड़ा, मनमोहन सिंह इत्यादि। ये ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जो कि राज्यसभा से चुने गए थे। ओके, अब बात करते हैं शपथ की कि प्रधानमंत्री को जो उसकी पद की शपथ कौन दिलाता है। तो संविधान के अनुसार राष्ट्रपति जो है वो भारत के प्रधानमंत्री को शपथ दिलाता है। ठीक है, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को शपथ दिलाता है और प्रधानमंत्री के साथ साथ जो कैबिनेट मंत्री होते हैं वो उनकी शपथ भी जो है राष्ट्रपति ही दिलाता है। जब प्रधानमंत्री शपथ लेता है तो जो उसके मंत्री होते हैं प्रधानमंत्री के, उनको भी साथ ही साथ शपथ दिलाई जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, और आपके दिमाग में ये भी डाउट नहीं होना चाहिए कि जो प्रधानमंत्री, जो मंत्री परिषद होती है, जिन मंत्रियों की मैं बात कर रहा हूँ, वो मंत्री भी लोकसभा में जिस दल को बहुमत ज़्यादा मिलता है उसी दल के ही बनाए जाते हैं मंत्री। और ये इनका चुनाव कैसे होता है? इनका चुनाव प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ठीक है, मंत्रिपरिषद का चुनाव जिसमें मंत्री आ जाते हैं। और हालांकि मैंने विस्तार से बता रखा है, मंत्रिपरिषद पे एक वीडियो ही बना रखी है, वो नहीं देखी आप तो देख लें आप, जिससे कि आपको काफ़ी ईजी होगा समझने में। सो अब बात करते हैं प्रधानमंत्री की के कार्य और शक्तियों की। तो मैं बता दूं कि प्रधानमंत्री जो है इसकी कई प्रकार की शक्तियां होती हैं। ये मंत्रियों को नियुक्त करता है, ठीक है, पहला तो यही इसकी शक्ति है कि वो राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति से सिफारिश करता है मंत्रियों की नियुक्ति के लिए, ठीक है। और दूसरा मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मंत्रियों की नियुक्ति। हालांकि अपने नोटबुक में नोट डाउन करते रहिए, सारे पॉइंट्स जो है यहाँ पे लिखे नहीं जा सकते थे, इसलिए मैंने जो है ये एक डायग्राम सा बना लिया है। मंत्रियों की नियुक्ति। दूसरा, ये मंत्रालयों का वितरण करता है, ठीक है ना। मंत्रालय जो होते हैं उनका जो वितरण है कि किस मंत्री को कौन सा मंत्रालय दिया जाएगा, ये इसका निर्धारण भी जो है प्रधानमंत्री करता है। और वो चाहे तो मंत्रालयों में फेरबदल भी कर सकता है। याद रखें, मंत्रालयों में फेरबदल भी कर सकता है। मतलब ये कि वो गृह मंत्री को रक्षा मंत्री बना सकता है, रक्षा मंत्री को गृह मंत्री भी बना सकता है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं मंत्रालयों में फेरबदल कर सकता है। और वह किसी मंत्री को त्यागपत्र देने अथवा राष्ट्रपति से उसे बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है, ठीक है। ये भी चीज आपको याद रखना है, वो किसी भी मंत्री को बर्खास्त कर सकता है या फिर निकाल सकता है, ठीक है। और साथ ही साथ वो सभी मंत्रियों की जो गतिविधियां होती हैं कि कौन सा मंत्री क्या कार्य कर रहा है, उन सब गतिविधियों को नियंत्रित करता है, निर्देशित करता है और उनमें समन्वय बना के रखता है, ठीक है। और एक और शक्ति जो आपको याद रखनी है, वह अपने पद से त्यागपत्र देकर जो मंत्रिमंडल होती है उसको बर्खास्त कर सकता है, ठीक है। त्यागपत्र की अगर हम बात करें, अगर प्रधानमंत्री त्यागपत्र देगा तो सभी के सभी मंत्रियों को बर्खास्त कर दिया जाता है, ठीक है। तो ये चीजें जो हैं आपको याद रखनी है। ओके, ये पॉइंट्स सारे सारे नोट डाउन जरूर कर लें आप। अब बात करते हैं अन्य शक्तियों की, कि जो प्रधानमंत्री होता है उस पर कई और प्रकार की शक्तियां होती हैं, जैसे कि वह योजना आयोग का अध्यक्ष होता है।
ठीक है, योजना आयोग का अध्यक्ष होता है। अब योजना आयोग नहीं रहा है, योजना आयोग की जगह पर अब आ गया है नीति आयोग। ठीक है, तो जो नीति आयोग है इसका अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री ही होता है और वह राष्ट्र की विदेश नीति को मूर्त रूप देने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है ना, विदेश नीति को भी दिशा निर्देश प्रधानमंत्री के द्वारा जो है दिया जाता है। और वह आपातकाल के दौरान राजनैतिक स्तर पर आपदा प्रबंधन का प्रमुख होता है। ठीक है, आपदा प्रबंधन का प्रमुख होता है और वह सत्ताधारी दल का नेता होता है, सत्ताधारी दल का नेता होता है और वह सेनाओं का राजनीतिक प्रमुख भी होता है। ठीक है, जो हमारी थल सेना, जल सेना, वायु सेना है उसका जो है राजनीतिक प्रमुख होता है। ये ब्लैक बोर्ड, जो ये बोर्ड है मेरा डिजिटल बोर्ड, ये ख़राब हो रहा है तो इसलिए राइटिंग जो है वो सही से नहीं आ रही है। ठीक है, हालांकि मैं बोल दे रहा हूँ जो जो पॉइंट है उन्हें आप नोट डाउन कर ले अपनी कॉपी में, इससे आपके नोट्स जो हैं वो तैयार हो जाएंगे। सो ये सब बातें थी जो प्रधानमंत्री के बारे में आपको जाननी थी वो, और मैंने आपको बता दी हैं, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है वीडियो। और मैं बता दूं कि जो जो, जो राजनीतिकार हैं वो आए, उन्होंने प्रधानमंत्री का जो पद है उसको अलग-अलग रूपों में प्रस्तुत किया है। जैसे कि एक विचारक हैं, जैसे कि मुनरो, मुनरो एक राजनीतिकार हैं, विचारक हैं, ये कहते हैं कि जो प्रधानमंत्री होता है वो राज्य के, राज्य की नौका का कप्तान होता है। ठीक है, मुनरो ने ऐसा कहा है कि वह राज्य की नौका का कप्तान होता है। जबकि एच आर जी ग्रीव्स, याद रखें एच आर जी ग्रीव्स का कहना यह है कि जो प्रधानमंत्री होता है वो सरकार देश की प्रमुख है और वह सरकार का प्रमुख होता है। ठीक है, वह सरकार का प्रमुख होता है। तो इस तरीके से अलग-अलग विचारकों ने अलग-अलग राय जो है प्रधानमंत्री पद को लेकर दी है। सो, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने आपको करवा दिए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस आपको डेली मिलती रहे और नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप देख सकते हैं। So thanks for watching this video.